जनपद आजमगर में बिलर्या गंकाना चेत्र में बीती राथ पुलिस वाट टाटा मर्जिक पर सवार गउ तसकरो के बीच मुलवेर हो गई इस मुलवेर में ठाना परवारी बाल बाल बच गए हैं हलाकि प्लिस ने घेरा बंदी कर टाटा मर्जिक पर शवार वाहन पर दो गउ तशकरों को पुलिस ने दबोज लिया है जबकि उनके अंग दो साथी भागने में सफल रहे हैं पुलिस ने कबजे में ली गई टाटा मर्जिक पर लदेग गउवन्स वा पसु तसकर से तमंचा वा कार्तूस भी बरामत किया रहा है आपको उतार दे कि जन्पर आजमगर्जी लेके बिलरिया गंग ठाना चेत्र में बीती राग पुलिस गस्त पर निकले थी तभी ठाना प पुल बंकट मार्क से होते हुए बिहार की वह जाने वाले हैं इस सुचना पर पुलिस तुरंत सतर होकर मौके पर पहुची और तसकरों को दबोजने के लिए पूरी कोशिस की तो वहीं देर राज जो कर मोल के पास गुजर रही टाटा माजिक पर पुलिस की निगाहे पड तो ताटा माजिक पर सवार पसु तशकर ने पुलिश टीम पर हमला कर दिया इस घंटना में थाना प्रवारी बाल बाल बच गए तो महीं पुलिस ने भी घेरा बंदी करके पसु तशकरों को दबोज लिया ग्रिपार कर लिया जबकि अन उनके साथी भागने में सफल रहे कोई पकड़े गए पसु तशकरों के कबजे से पुलिस ने 315 बोर्ट का कमंचा वाकार्तूस भी बरामत किया है वाहन पर लगे गउवंस भी बरामत किये गए हैं पकड़े गए आरोपी में से आजै सरोज एवं सागर सरोज दोनों साहना गान ठाना के मसुआ भटई गाउ के निवासी बताये जा रहे हैं पिलाल पुलिस ने गिरिपतार केक करके गउ तसकरों को जेल भेजने की करवाही वी कर दिया है अब पोता देए कि जन्पत आजंबर में पुलिस परसासन के द्वारा लगातार छेत्र में भारमर कर अप्रादियों के खिलाब अभ्यान चला कर कारवाही की जा रहे हैं वहीं कई सराब माफिया भी जेल में पहुच चुके हैं अब गउ तसकरों को भी पुलिस के द्वारा लगाकार पकड़ करके उनके खिलाब कारवाही करते हुए उन्हें आजंबर पुलिस जेल भेजने का काम कर रही है वर्तवान में जन्पद में गौव अंश का संचन करने वाले उनकी हत्या करने वाले जो अपरादी हैं उनके विरूद अभियान चला हुआ है उस अभियान के तहत दो पुलिस मूट्रिवर्ड में करिफतार किये गए हैं और ये एक मैजिक में एक बच्चड और एक गायब अवैद वत करने के लिए गौथिया करने के लिए ले जा रहे थे इनके पास से एक तमंचा कार्तूस वरामत हुआ है गाड़ी में गौवश वरामत हुए है और दो अभियुक्ति इसमें करिफतार किये गए है